क्वेश्चन नंबर वन है, लकुलिश किस धर्म का मुख्य देवता था या थे? तो लकुलिश जो है शैव धर्म के मुख्य देवता थे। क्वेश्चन नंबर दो है, सन अठारह सौ छियानवे में पूना में किसने विधवा आश्रम को प्रारंभ किया? तो ये प्रारंभ किए थे डी के कर्वे ने। क्वेश्चन नंबर तीन है, शंकराचार्य ने कहाँ पर चार पीठों की स्थापना की थी? तो चार पीठों की जहाँ पर स्थापना की थी शंकराचार्य, वह है बद्रीनाथ, श्रृंगेरी, पुरी एवं द्वारिका में। क्वेश्चन नंबर चार है, मौर्य युग में पोतवाध्यक्ष किस विभाग का प्रमुख था? पोतवाध्यक्ष, तो ये प्रमुख था तौल माप का। क्वेश्चन नंबर पांच है, निम्नलिखित में से किसने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लागू किया था? तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लागू किया था लॉर्ड लिटन ने। क्वेश्चन नंबर छह है, अभिनव भारत का संस्थापक कौन था? अभिनव भारत का संस्थापक था बी डी सावरकर, यानी विनायक दामोदर सावरकर। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित विदेशी यात्रियों को तिथि क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो चलिए देखते हैं तिथि क्रम में इसको व्यवस्थित करना है। सबसे पहले इसमें आया था मेगास्थनीज। सबसे पहले जो आया था मेगास्थनीज सबसे पहले, इसके बाद आया था फाह्यान, इसके बाद ह्वेनसांग और लास्ट में इत्सिंग। यानी जो इसका सही क्रम होगा आने का, उसका आंसर होगा सी, यानी चार तीन दो एक, नीचे से क्रम से है ये। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित कुषाण शासकों में से किसने भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण सिक्के का प्रचलन किया? तो सबसे पहले स्वर्ण सिक्के का प्रचलन किए थे बीम कडफिस ने।
क्वेश्चन नंबर नौ है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में नरमपंथियों एवं चरमपंथियों का विभाजन अपरिहार्य हो गया? तो ये था 1907 का विभाजन। क्वेश्चन नंबर दस है, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले, या शॉर्टकट में इनका नाम आता है जी के गोखले। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी पुत्री प्रभावती गुप्त का विवाह किस राजवंश के राजा के साथ किया था? तो ये किए थे वाकटक राजवंश के राजा के साथ। क्वेश्चन नंबर बारह है, सम्राट कुमार गुप्त प्रथम की माता कौन थी? तो इनकी माता थी ध्रुव देवी। आंसर होगा बी, ध्रुव देवी। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यह युग्म सुमेलित नहीं है। तो इसमें आंसर होगा सी, मुद्रा राक्षस राजशेखर, ये सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन में वल्लभ भाई पटेल महत्वपूर्ण नेता के रूप में उभरे और सरदार की उपाधि से सम्मानित हुए? तो ये हुए थे बारदोली सत्याग्रह में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, नागानंद नाटक का लेखक कौन है? तो नागानंद नाटक का लेखक कौन है? तो वे हैं हर्ष। क्वेश्चन नंबर सोलह है, श्वेतांबर परंपरा के अनुसार निम्न में से कौन स्त्री तीर्थकर है? तो इसमें स्त्री तीर्थकर हो जाएगा मल्लीनाथ। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, दिद्दा किस राज्य की प्रसिद्ध रानी थी? दिद्दा जो है किस राज्य की प्रसिद्ध रानी थी? तो ये कश्मीर की प्रसिद्ध रानी थी। क्वेश्चन नंबर अठारह है, तुरुष्क दंड नामक कर किस राजवंश के अभिलेखों में वर्णित है? तो ये वर्णित है गहड़वाल के अभिलेखों में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया? तो भूदान आंदोलन प्रारंभ किया था विनोबा भावे ने। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्न में से किस राजवंश में महिलाओं ने उच्च प्रशासनिक पद प्राप्त किए थे? तो उच्च प्रशासनिक पद प्राप्त किए थे चालुक्य वंश की महिलाओं ने।
क्वेश्चन नंबर 21 है, प्रसिद्ध एकाश्म कैलाश मंदिर कहाँ स्थित है? तो प्रसिद्ध एकाश्म कैलाश मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है एलोरा में, एलोरा महाराष्ट्र में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 22 है, खजुराहो का चित्रगुप्त मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो खजुराहो का चित्रगुप्त मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो ये समर्पित है सूर्य को। आंसर हो जाएगा बी, सूर्य को। क्वेश्चन नंबर 23 है, किस राज्य का प्राचीन नाम ज्योतिषपुर, प्रयाग ज्योतिषपुर था? यह है, तो ये है असम का। आंसर होगा ए, असम। क्वेश्चन नंबर 24 है, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? तो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक थे sir William Jones. Question number 25 है, लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो ये मकबरा स्थित है गाजीपुर में, उत्तर प्रदेश में पड़ता है गाजीपुर। क्वेश्चन नंबर 26 है, महिला शासिका रुद्राम्बिका किस राजवंश से संबंधित थी? तो ये संबंधित थी काकतीय राजवंश से। क्वेश्चन नंबर 27 है, कृत्यकल्पतरु नामक ग्रंथ का लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं लक्ष्मीधर। आंसर होगा डी, लक्ष्मीधर। क्वेश्चन नंबर 28 है, निम्नलिखित में से कौन युग्म सुमेलित नहीं है? इसमें सुमेलित नहीं है तो इसका आंसर होगा सी, यादव रुद्र प्रथम, ये सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन नंबर 29 है, लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी को प्रारंभ किया। तो लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी को किसने प्रारंभ किया? तो ये प्रारंभ किए थे श्याम जी कृष्ण वर्मा ने। क्वेश्चन नंबर 30 है, किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर लक्ष्मी अंकित की गई थी? तो ये लक्ष्मी अंकित की गई थी मोहम्मद गोरी के सिक्कों पर। क्वेश्चन नंबर 21 है, निम्न सुल्तानों में से कौन स्वयं को नायब ए खुदाई कहता था? तो वह सुल्तान था बलबन। आंसर होगा बी, बलबन। क्वेश्चन नंबर 32 है, दीवान ए अर्ज यानी कि सैन्य मामलों से संबंधित विभाग को किसने प्रारंभ किया था? तो ये प्रारंभ किया था बलबन ने। आंसर होगा ए, बलबन। क्वेश्चन नंबर 33 है, जेल में अनशन करते हुए किस स्वतंत्रता संग्राम सेनानी की मृत्यु हो गई थी? तो ये मृत्यु हो गई थी जतिन दास की। आंसर होगा सी, जतिन दास की।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, निम्नलिखित में से कौन सीमांत गांधी के रूप में प्रसिद्ध हैं? सीमांत गांधी के रूप में प्रसिद्ध हैं, तो ये प्रसिद्ध हैं अब्दुल गफ्फार खां। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, दिल्ली के एकमात्र सुल्तान जिसने अपनी आत्मकथा लिखी कौन था? तो वो था फिरोज शाह तुगलक। आंसर भी होगा फिरोज शाह तुगलक। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, सल्तनत काल के शासकों में से किसने दीवान खैरात प्रारंभ किया था? इसमें भी आंसर हो जाएगा C, Firoz Shah Tughlaq. Question number सैंतीस है, निम्न में से किस सिलसिले से निजामुद्दीन औलिया संबंधित थे? तो ये संबंधित थे चिश्ती से। आंसर हो जाएगा ए, चिश्ती से। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, कोलकाता से दिल्ली राजधानी स्थानांतरण के समय भारत का वायसराय कौन था? तो भारत का वायसराय था लॉर्ड हार्डिंग। आंसर होगा D, Lord Hardinge. Question number उनतालीस है, निम्न सुल्तानों में से कौन गुलामों के कल्याण के लिए किए गए कार्यों के लिए जाना जाता है? तो वह जाना जाता है फिरोज शाह। क्वेश्चन नंबर चालीस है, मुस्लिम साम्राज्य गोलकुंडा किस प्राचीन हिंदू साम्राज्य के खंडहरों पर निर्मित हुआ? तो ये निर्मित हुआ था वारंगल के खंडहरों पर। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, अपने पतन के पश्चात बहमनी साम्राज्य पांच भागों में विभाजित हो गया, निम्न में से कौन उसमें नहीं था? तो उसमें कौन नहीं था? तो खान देश के खानशाही उसमें शामिल नहीं था। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, कृष्णदेव राय का संबंध किस राजवंश से था? तो इनका संबंध जो है तुलु राजवंश से था, या तुलु वंश के थे कृष्णदेव राय। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, वैदिक साहित्य के प्रसिद्ध टीकाकार सायण किस काल से संबंधित थे? तो सायण जो है किस काल से संबंधित थे? तो ये संबंधित थे विजयनगर से संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुके बाबरी किस भाषा में लिखी? तो ये लिखी थी तुर्की भाषा में।
क्वेश्चन नंबर 45 है, हुमायूं को आश्रय देने वाला सफाविद शासक कौन था? तो सफाविद शासक था शाह तहमस्प फर्स्ट। आंसर होगा बी इसमें। क्वेश्चन नंबर 46 है, 1932 के पूना समझौते में कौन प्रत्यक्षतः प्रभावित हुए? तो प्रत्यक्षतः प्रभावित हुए थे पूना समझौते में, तो वे थे दलित। आंसर होगा डी, दलित। क्वेश्चन नंबर 47 है, हुमायूं नामा किसने लिखा था? तो हुमायूं नामा लिखा था गुलबदन बेगम ने। ये हुमायूं की बहन थी गुलबदन बेगम। क्वेश्चन नंबर 48 है, निम्न में से कौन सा अधिकारी इस्लामी कानून का संरक्षक था? तो वह अधिकारी कौन था जो इस्लामी कानून का संरक्षक था? वह था मुहतसीब। आंसर होगा बी, मुहतसीब। क्वेश्चन नंबर 49 है, ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग जो कालांतर में हरिजन सेवक संघ के रूप में जाना गया का गठन कब हुआ? तो इसका गठन हुआ था, ये कब हुआ था? तो ये हुआ था 30 सितंबर 1932 को। क्वेश्चन नंबर 50 है और अंतिम क्वेश्चन है, 1943 में सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की सरकार यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया का गठन कहाँ किया? तो ये किए थे कहाँ पर? सिंगापुर में। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का देखिए यहाँ पर आंसर भी दे दिया गया है और इसको आप पीडीएफ डाउनलोड करके आंसर मिला सकते हैं या घर पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।